Hello learners, welcome to online study bites. मैं हूं प्रतीक्षा और S C E R T class eight की साइंस की बुक हम पढ़ रहे हैं। यूपी के गवर्नमेंट स्कूल में एस सी ई आर टी की बुक्स पढ़ाई जाती हैं और अगर आप यूपी टेट, सुपर टेट या junior aided vacancy की तैयारी कर रहे हैं तो आप एस सी ई आर टी की बुक्स ज़रूर पढ़ें। चैप्टर फोर के इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स की ओर बढ़ चुके हैं और चैप्टर का नाम है खनिज एवं धातु। तो हमारे चारों तरफ विभिन्न धातुओं से बने विभिन्न उपकरण, वस्तुएं, यंत्र आदि हैं जो हमारे प्रयोग में आते हैं। मानव विकास के क्रम में ताम्र युग का अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान है। इस युग में तांबे से बनी वस्तुओं और अस्त्रों का निर्माण हुआ। लोहे की खोज ने औद्योगिक क्रांति को भी जन्म दिया। बर्तन, आभूषण, विद्युत उपकरण, यातायात के साधन आदि का निर्माण बिना धातुओं के उपयोग से असंभव है। प्रकृति में केवल कुछ ही धातुएं मुक्त अवस्थाओं में पाई जाती हैं। लर्नर्स, अगर आप आने वाले सी टेट और यूपी टेट की तैयारी करना चाहते हैं तो अनअकैडमी आप लोगों के लिए कोर्स लाता रहता है। इसी के साथ एक नया कोर्स आप लोगों के लिए बनाया गया है जो कि है Foundation Batch Course. ये कंप्लीट बैच कोर्स है CTET Paper 2 वाले अभ्यर्थियों के लिए जो CTET Paper 2 में अप्लाई करने जाएंगे। अब आपको डेट दे दी गई है। नेक्स्ट सीटेट का जो पेपर है वो जुलाई में होगा और उससे पहले पहले आपकी प्रिपरेशन करवा दी जाएगी। पेपर टू है तो science, English, CDP, maths, social studies, Hindi, Sanskrit सभी सब्जेक्ट पर फोकस किया जाएगा। तो आप अपने सब्जेक्ट, अपने साइट के अकॉर्डिंग अपने सब्जेक्ट की तैयारी कर सकते हैं, अपने पेपर की तैयारी कर सकते हैं। इसी के अलावा यूपी टेट भी देना चाहते हैं और देने जा रहे हैं तो यूपी टेट का पेपर आप लोगों को पता है थोड़ा टफ आता है। सी टेट के मुकाबले काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। यूपी टेट के पेपर में बहुत कंफ्यूजिंग होता है, बहुत सारे बुक से ये पेपर बनाया जाता है, तो इनको भी आप पढ़ सकते हैं। और ये पूरा कोर्स है, Comprehensive Batch Course है UPTET 2021 का, जो कि सिक्स फेब से स्टार्ट हो रहा है और पंद्रह अप्रैल तक ये चलेगा, जिसमें आप पेपर वन और पेपर टू दोनों ही सब्जेक्ट्स की तैयारी इस कोर्स के तहत कर पाएंगे। इसके अलावा Aim CTET July 2021 का एक complete 6 month batch course भी स्टार्ट हो रहा है जो कि एट्थ फेब से हो रहा है और ये थर्ड जुलाई 2021 तक चलेगा। इसमें science, math, English, EVS, CDP, Sanskrit, social studies, Hindi यानी कि पेपर वन और पेपर टू के सभी सब्जेक्ट्स को शामिल किया गया है। अगर आप इन कोर्स को ज्वाइन करते हैं तो आपको बहुत सारे फ़ायदे मिलने वाले हैं जो प्लस फीचर्स में मिलते हैं। आप घर बैठे पढ़ सकते हो, आपको सभी कोर्सेज का अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा, आपको बार-बार पे करने की ज़रूरत नहीं है। प्रैक्टिस टेस्ट है, बैच कोर्सेज हैं, लाइव टेस्ट सीरीज़ है, स्टडी मटेरियल आपको पूरा पूरा दिया जाएगा। ऑल बैचेस वन सब्सक्रिप्शन है, आपको हर एक बैच के लिए बार-बार सब्सक्राइब नहीं करना है, सिर्फ टेट के लिए सब्सक्राइब करना है और उस सब्सक्रिप्शन के अंतर्गत जितने भी कोर्स आएंगे आप उन सभी को पढ़ सकते हो।
इसके साथ ही आप रेफरल कोड अगर यूज़ करेंगे तो सब्सक्रिप्शन लेने में आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर कोई फ्री लाइव क्लास या टेस्ट क्विज ज्वाइन कर रहे हैं तो वहाँ पर अनलॉक कोड पूछा जाता है, वहाँ पर भी आप प्रतीक्षा टेट लिख सकते हैं। तो ये मेरा रेफरल कोड अनलॉक कोड है, तो आप इसको फिल करके टेन परसेंट का डिस्काउंट या फ्री लाइव क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। तो यहाँ टेट प्लस सब्सक्रिप्शन के चार्जेस हैं, जैसे आप सिक्स मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो वहाँ पर आपको फोर्टी एट हंड्रेड का ये कोर्स पड़ता है। फोर्टी एट में आपको अगर आप रेफरल कोड में प्रतीक्षा टेट लिखेंगे तो ये टेन परसेंट का आपको डिस्काउंट यानी कि चार सौ अस्सी रुपये का डिस्काउंट आपको और मिल जाएगा। और सिक्स मंथ के अंदर अंदर जितने भी यूपी टेट के बैचेज़ हों, सी टेट के बैचेज़ हों या और टेट के बैचेज़ हों, आप उन सभी को पढ़ सकते हो, उनके नोट्स आप डाउनलोड कर सकते हो, अपनी क्वेरीज पूछ सकते हो। तो आपको ये फ़ायदा मिलता है टेट प्लस सब्सक्रिप्शन लेने में। तो India's best educators for all subjects, all batches, only one subscription. Thank you. उदाहरण के लिए सोना यानी कि गोल्ड तथा प्लेटिनम जैसी धातुएं तत्व के रूप में पाई जाती हैं। अधिकांश धातुएं प्रकृति से यौगिक के रूप में पाई जाती हैं। इनमें सबसे अधिक उनके ऑक्साइड के रूप में पाई जाती हैं। लोहा, एल्यूमिनियम, मैगजीन सॉरी मैग्नीज आदि ऑक्साइड के रूप में पाए जाते हैं। दूसरे स्थान पर धातुएं सल्फाइड के रूप में पाया जाता है। इस श्रेणी में कॉपर, लेड, जिंक, निकल आदि आते हैं। प्रकृति में सिलिकेट के रूप में खनिज बहुलता में पाए जाते हैं, किंतु सिलिकेट से धातुओं का निष्कर्षण कठिन होता है और इन पर खर्च अपेक्षाकृत अधिक होता है। खनिज प्राकृतिक पदार्थ के रूप में हम फल सब्जी आदि को काटने हेतु चाकू और लकड़ी काटने हेतु कुल्हाड़ी का प्रयोग करते हैं। जैसे ही हम जानते हैं चाकू और कुल्हाड़ी लोहे से बने होते हैं, इसी प्रकार घरों में बिजली आपूर्ति हेतु तार जो है तांबे का बना होता है। ये खनिज पदार्थ के रूप में पृथ्वी की भूपर्पटी से प्राप्त हैं और पृथ्वी के भूपर्पटी का जो निर्माण है विभिन्न प्रकार के तत्वों और यौगिकों से हुआ है। भूपर्पटी में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले अकार्बनिक तत्व अथवा यौगिकों को खनिज कहते हैं, जैसे quartz, mica, haematite, bauxite, argentite, granite. इसके अतिरिक्त और भी बहुत से खनिज प्रकृति में पाए जाते हैं। चट्टानें मुख्यतः सिलिकेट की बनी होती हैं, जो कि पृथ्वी पर सबसे सामान्य खनिज है। खनिज कहाँ पाए जाते हैं? खनिज पृथ्वी के तल पर, भूपर्पटी में तथा समुद्र में पाए जाते हैं। Sodium chloride, sodium iodide, sodium iodate आदि खनिज समुद्री जल में पाए जाते हैं। खनिज धातु तथा अधातु दोनों प्रकार के हो सकते हैं। खनिज धातु व अधातु तत्वों के यौगिक भी यौगिक भी हो सकते हैं, जैसे बॉक्साइट यौगिक है, A L two O three two H two O नामक खनिज एल्यूमिनियम तथा ऑक्सीजन का यौगिक है।
इसी प्रकार कॉपर ग्लास जो है तांबे तथा सल्फर सल्फर का यौगिक है। जो दो तत्वों से मिलकर बनते हैं वो यौगिक कहलाते हैं। अधिकांश धातुएं संयुक्त अवस्था में अपने यौगिकों के रूप में प्राप्त होती हैं। उदाहरण के लिए सोना तथा प्लेटिनम जैसी धातुएं तत्व के रूप में पाई जाती हैं। सोना जो है वो प्योर तत्व है, प्लेटिनम तत्व है, इनको किसी और तत्व के साथ मिलाकर नहीं बनाया जाता। अन्य अधिकांश धातुएं प्रकृति में यौगिक के रूप में पाई जाती हैं। एल्यूमिनियम, लोहा और मैंगनीज जैसी अनेक धातुएं ऑक्साइड के रूप में तथा कुछ धातुएं सल्फाइड तथा कार्बोनेट के रूप में पाई जाती हैं। तो एक एक करके पढ़ेंगे अयस्क के बारे में। सभी चट्टानों में कुछ ना कुछ मात्रा में धात्विक खनिज पाए जाते हैं, परंतु कुछ में धातु की मात्रा इतनी कम होती है, उससे धातु की निष्कर्ष यानी कि निकालना कठिन करना कठिन है। यदि खनिज में धातुओं की मात्रा अधिक होती है तो उसमें धातु का निष्कर्षण सरल और लाभकर होता है। अयस्क क्या है? ऐसे खनिज जिनसे धातु का निष्कर्षण अधिक मात्रा में सरलता से एवं कम लागत में निकल जाता है, वह अयस्क कहलाते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि सभी अयस्क खनिज होते हैं, परंतु सभी खनिज जो हैं वो अयस्क नहीं होते हैं। धात्विक खनिज किन किन रूपों में पाए जाते हैं, यानी कि जो धात्विक अयस्क होते हैं वो ऑक्साइड, सल्फाइड, सल्फेट, कार्बोनेट के रूप में पाए जाते हैं। तो यहाँ आप देख सक, देख सकते हैं धातु दी है, अयस्क का नाम, कौन कौन सी चीज़ें हैं जो उसमें मिली हुई हैं और अयस्क का रूप। जैसे मैग्नीशियम जो धातु है वो मैग्नेसाइट उसका अयस्क का नाम है, M G C O three उसका रासायनिक सूत्र है और अयस्क का रूप यानी कि कार्बोनेट के रूप में पाया जाता है। जिंक में भी कार्बोनेट होता है, lead sulphide, copper sulphide, iron oxide के रूप में, एल्यूमिनियम ऑक्साइड के रूप में, सिल्वर जो है सल्फाइड के रूप में, कैल्शियम जो है सल्फेट के रूप में। तो यहाँ आप फॉर्मूले से देख सकते हो, फॉर्मूले में भी इन चीज़ों का यूज़ हो रहा है, तभी ये यौगिक हैं। भारत में खनिज की उपलब्धता, हम लोहा, तांबा, चांदी अन्य कई धातुओं से बनी वस्तुओं का उपयोग अपने दैनिक जीवन में करते हैं और ये बहुत सारी चीज़ें हमारे देश में उपलब्ध हैं और कुछ चीज़ें देश में उपलब्ध नहीं हैं, तो हम उन्हें अन्य देशों से आयात करते हैं। लोहा जो है, जिसे अयस्क का नाम क्या है, हेमेटाइट, कहाँ से प्राप्त होता है? बिहार, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु, छत्तीसगढ़। तांबा की बात करें तो आंध्र प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान। सोना कोलार खान, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश। एल्यूमिनियम मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, उड़ीसा, तमिलनाडु, गुजरात, जम्मू कश्मीर। कैल्शियम यह सभी राज्यों में पाया जाता है। संगमरमर के रूप में यह राजस्थान तथा मध्य प्रदेश में पाया जाता है।
यहाँ पर देखेंगे अधातु, सिलिकॉन और ऑक्सीजन, बिहार, उड़ीसा, तमिलनाडु, कार्बन, राजस्थान, मतलब संगमरमर, राजस्थान, कार्बन एवं हाइड्रोजन यानी कि पेट्रोलियम, गुजरात, असम, अरब सागर के तटीय क्षेत्र में, कार्बन यानी कि कोयला पश्चिम बंगाल, बिहार और तमिलनाडु में पाया जाता है। अयस्क प्रकृति में पाया जाने वाला वह खनिज है जिसमें एक या एक से अधिक धातुओं अधातुओं को लाभदायक रूप में निष्कर्षित किया जा सकता है यानी कि निकाला जा सकता है। अयस्क से धातु प्राप्त करने और इन्हें विभिन्न उपयोगों के लिए शुद्ध करने का विज्ञान धातु कर्म कहते हैं या कहलाता है। कुछ अयस्क में प्रमुख धातु के अतिरिक्त अन्य धातु भी उपस्थित हो सकते हैं, जैसे तांबे के अयस्क कैल्कोपायरेट में तांबा, क्रोमियम के अयस्क क्रोमाइट में क्रोमियम, टाइटेनियम के अयस्क में इल्मेनाइट और में टाइटेनियम और के अतिरिक्त अन्य धातु आयरन भी उपस्थित होता है। सामान्यतः ताप पर प्राय सभी धातुएं ठोस होती हैं, परंतु पारा जो है वो द्रव होगा, लेकिन अधिकांश अधातुएं गैसीय अवस्था में होती हैं। आयोडीन, कार्बन, सल्फर, सिलिका इत्यादि ठोस के रूप में होते हैं। ब्रोमीन जो है वो द्रव अवस्था में होता है। सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम और पारा को छोड़कर अन्य सभी धातुएं कठोर होती हैं। कार्बन का अपर, अपर रूप हीरा जो है वो सबसे कठोर होता है। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर चमक, आघात, वर्धनीयता, तन्यता के बारे में दिया हुआ है, तो आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं। सोने की इतनी पतली चादर बनाई जा सकती है कि 20 लाख चादरों की मोटाई केवल एक सेंटीमीटर होगी। एक ग्राम सोने से लगभग दो किलोमीटर लंबा तार बनाया जा सकता है। तो यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण बातें दी हुई हैं। देन ऑक्सीजन में से अभिक्रिया, धातु ऑक्सीजन से क्रिया करके ऑक्साइड बनाते हैं। सोडियम तथा पोटेशियम कमरे के सामान्य ताप पर क्रिया करके ऑक्साइड बनते हैं। Sodium oxide two N A two O, ये इसका रासायनिक फॉर्मूला होगा। सोडियम तथा पोटेशियम के अधिक क्रियाशील होने के फलस्वरूप इन्हें ऑक्सीकरण से बचाने के लिए मिट्टी के तेल में डुबा कर रखते हैं। तत्वों को धातु तथा अधातु में वर्गीकृत किया गया है। जर्मेनियम, आर्सेनिक, एंटीमनी ऐसे तत्व हैं जिनमें धातु तथा अधातु दोनों के ही गुण पाए जाते हैं। इन तत्वों को उपधातु कहते हैं।
तो भौतिक अवस्था धातु और अधातु यहाँ दी हुई है। ठोस, कठोर, चमकदार होती है धातु की भौतिक अवस्था और अधातु की द्रव व गैस जैसे ठोस, कार्बन, सल्फर, आयोडीन, फास्फोरस। घनत्व कैसा होता है? अधिक, सोडियम अपवाद है इसका लेकिन, और अधातु कम। ऊष्मीय तथा विद्युत चालकता सुचालक होती है और अधातु की कुचालक होती है। आघात वर्धनीयता, तन्यता, आघात वर्धनीय और तन्य, और ये भंगुर एवं तन्यता विहीन होते हैं। जल से क्रिया सामान्य ताप पर क्रिया करके H two gas निकलती है धातुओं में से, और अधातु सामान्य ताप पर क्रिया नहीं करते। धातुओं का संक्षारण आपने देखा होगा, लोहे की कील वगैरह में जंग लग जाती है, तो इसका मतलब लोहे का संक्षारण हो रहा है, धीरे धीरे वो लोहा जो है वो गल रहा है, ख़त्म हो रहा है। तो धातु का जो नष्ट होना है वही संक्षारण कहलाया जाता है। लोहे के संक्षारण को जंग लगना कहते हैं। लोहे पर भूरी परत आयरन ऑक्साइड के बनने के कारण होती है और इसमें धातु धीरे धीरे ऑक्साइड में परिवर्तित होकर नष्ट होती रहती है। इसी प्रकार एल्यूमिनियम की सतह पर एल्यूमिनियम ऑक्साइड की परत जम जाती है, जिससे उसकी धात्विक चमक भी नष्ट हो जाती है। धातुओं को संक्षारण से कैसे बचाया जा सकता है? जैसे पेंट का लेप चढ़ाकर, ग्रीस या तेल लगाकर, गैल्वनीकरण करके, विद्युत लेपन से मिश्र धातु बनाकर संक्षारण रोका जा सकता है। अनेक बार शुद्ध रूप में धातु को आवश्यक उद्देश्यों के लिए उपयोग में नहीं लाया जा सकता। धातु में अन्य धातुओं को मिलाया जाता है जिससे कि वह कठोर बन सकें, उसका हम कुछ ना कुछ प्रयोग में लाने वाला कोई उपकरण बना सकें। ऐसे मिश्रण को मिश्र धातु कहते हैं। मिश्र धातु या दो या दो अधि, दो से अधिक धातुओं या अधातुओं का समांगी मिश्रण है। दो या दो से अधिक धातुओं को पिघली हुई अवस्था में मिलाने पर मिश्र धातु प्राप्त होता है। तो यहाँ आप देखेंगे पीतल, तांबा और जस्ता से मिलकर बनाया जाता है। बर्तन, तार, वाद्य यंत्र, सजावट वस्तु की वस्तुएं बनाने, ये जो पीतल की चीज़ें हैं उसमें तांबा और जस्ता मिक्स होता है। कांसा तांबा और टिन से मिलकर बना है। सोल्डर सीसा और टिन से, स्टेनलेस स्टील लोहा, क्रोमियम और निकल से मिलकर बना होता है। पिग आयरन, वात्य भट्टी से प्राप्त लोहा पिग आयरन यानी कि कच्चा लोहा या ढलवा लोहा कहलाया जाता है। इसमें तिरानवे परसेंट लोहा और चार से पाँच परसेंट कार्बन तथा शेष जो है सल्फर, फास्फोरस, सिलिकॉन की अशुद्धियाँ उपस्थित होती हैं। तो ये क्या है? पिन आयरन कहलाया जाता है। इस्पात क्या है? यह लोहे का एक दूसरा रूप है जिसमें आयरन 98.8 से 99.8% होता है। कार्बन पॉइंट पच्चीस से डेढ़ परसेंट शेष की अशुद्धियाँ जो हैं वो पाई जाती हैं। क्लियर? इसी के साथ हमारा चैप्टर जो है एंड होता है। बहुत ज़्यादा कुछ जानने वाली चीज़ें नहीं थी, लेकिन जो आपको ध्यान रखना है वो आप ध्यान रखें। ये मिश्र धातुओं के बारे में, कौन सी मिश्र धातु दो मिश्र धातुओं के मिलने से कौन सी मिश्र धातु बनती है। क्लियर? कौन सी दो धातुओं के मिलने से, जैसे तांबा और जस्ता मिलकर पीतल बनता है, तांबा और टिन मिलकर कांसा, सीसा और टिन मिलकर सोल्डर। तो ये चीज़ आपको इसमें याद रखनी है। यहाँ हम कुछ जो हमने सीखा है एक बार रिवाइज कर रहे हैं। सभी अयस्क खनिज हैं, किंतु सभी खनिज अयस्क नहीं होते हैं। सामान्यतः सभी धातुएं कठोर, चमकीली, आघात वर्धनीय और तन्य होती हैं। अधिकांश अधातुएं गैसीय और द्रव अवस्था में पाई जाती हैं। धातुएं जल से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस निकालती हैं। धातुओं को का घरेलू और औद्योगिक स्तर पर अत्यधिक प्रयोग होता है। धातुओं को संरक्षण से बचाकर हम अर्थव्यवस्था में सुधार ला सकते हैं और स्थायित्व, चमक और श्रेष्ठ गुणों के कारण मिश्र धातुओं का उपयोग बढ़ता जाता है। तो क्वेश्चन है यहाँ, बस दो ही क्वेश्चन है, ज़्यादा नहीं है। निम्नलिखित वस्तुओं में से कौन सी वस्तु संक्षारित हो सकती है, यानी कि ख़त्म हो सकती है धीरे धीरे ऑक्सीकरण के कारण? लकड़ी की मेज, स्टील की कुर्सी, खुले स्थानों पर रखी लोहे की छड़ या तेल लपित लोहे की छड़। तो बहुत ही आसान है, खुले स्थानों पर लोहे की छड़ अगर रखी है तो वो ऑक्सीजन के साथ क्रिया करके धीरे धीरे गलती चली जाएंगी और उनमें क्या लग जाती है, जंग लग जाती है। ऑप्शन सा जो है वो सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉक्साइट जो है वो किसका अयस्क है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सा एल्यूमिनियम का। तो इसी के साथ हमारा ये वीडियो एंड होता है। यहाँ रिक्त स्थान दिए हैं, रिक्त स्थानों के जो आंसर हैं वो आपको बताने हैं, तो कमेंट में आप इनके आंसर बता दीजिए तो अच्छा रहेगा, आपको भी क्वेश्चंस को सॉल्व करने का मौका मिलेगा और आपको भी पता चल जाएगा कि जो आपने पढ़ा है वो आपको याद है या नहीं। और अगर याद नहीं है तो आप दोबारा से वीडियो ज़रूर देखें, आपको ये चीज़ें ज़रूर मिलेंगी। अभी के लिए इतना ही। कोई भी डाउट है, अगर किसी क्वेश्चन का आंसर नहीं आ रहा है तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं, कमेंट में लिख सकते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अभी के लिए bye bye, take care and thanks for watching.